पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने राजसरकार से बनभूल पुरा हिंसा की नियाईक जाच की मांग की है पत्रकारों से बातचीत करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री हरिश रावत ने कहा कि इस पूरे घटना करम की नियाईक जाचो और जिन लोगों का भी इस घटना के पीछे हाथ हो उनको सजा मिलने चाहिए उन्होंने कहा कि भाजपा को ततकालिक लाब न देकर राजी के दीरकालिक लाब को देखना चाहिए ऐसे में इस पूरे मामले की जाच हो ताकि असल दोशी पकड़े जाए साथी उन्होंने कहा कि जिसने गलतियां के हैं उन्हें इसकी सजा मिलने चाहिए लेकिन बड़ा सवाल ये उठता है कि ये घटना पहले से निर्धारिक तो नहीं थी कुछ जाइक जांच हो ताकि असली कारण भी समझवा आ जाए और असली गुनागार भी सामने आ जाए कोई किसी को बचाने की कोशिस नहीं कर रहा है जिसने गलतियां किये हैं उनको तन्य भिलेगा लेकिन सवाल ये है कि ये कहीं ऐसा तो नहीं है कि एक बिल्कुल नर्धारिक स्क्रिप्ट के ताहट सब चीज़ें हुई है दस साल बाद परिवर्तन का मानस बनाए लिया है और यदि जन्ता ने परिवर्तन का मानस बना लिया है तो परिवर्तन आउश्य संभावी है और मैं जो परिवर्तन की सक्तियां हैं उनके उपर कहां क्या उतल उतल हो रही है क्या चकर्मकर कर रहा है उसका कोई असर पाढ़ने नहीं जा रहा है क्य GHIE है तो परिवर्तन के लिए काम करेंगी और 2004 में हम ने देखा 2004 में ने देखा जब परिवर्तन की धारणा बनती है तो फिर जंता आगवाई करती है यह 2024 में भी परिवर्तन के लिए जंता झाल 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 झाल